मन में एक टीस थी, एक कसक थी कि ऐसा जीवन नहीं जीना जैसे और आम लड़कियां जीती हैं।
हम्म।
हाँ, पुरुषों से ही हमें डर लगता है और उल्टा ही क्या है कि पुरुष ही हमारी रक्षा करते हैं, चाहे हम पिता के रूप में लें चाहे भाई के रूप में लें।
बिल्कुल। हम्म। भाई के रूप में ले।
स्टार्टिंग में तो लोग हमारे को इसी बात से निराश करते थे कि तुम वैसे भी जीवन लगा रही हो, क्या मुद्दा ले लिया तुमने, तो मुद्दा ही नहीं है।
हम्म।
कि महर्षि दयानंद ने एक बात कही थी कि समाज का भला तभी हो सकता है, समाज का उत्थान तभी होगा जब लड़कियों को शिक्षा दीक्षा दी जाएगी।
हम्म। नमस्कार, आप देख रहे हैं रोहतक मिरर, मैं हूं आरती जांगड़ा और आज मेरे साथ ऐसी दो शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने जो समाज में एक धारणा बनी हुई थी कि बेटियों को ना बचाने की, उसको तोड़ा है और बेटीबचाओ जो अभियान शुरू हुआ उनमें काफ़ी बड़ा हाथ रहा है इनका। और मेरे साथ हैं पूनम जी और परवेश जी।
नमस्ते।
मैम, सबसे पहले यही जानना चाहूँगी कि जो मुहिम शुरू हुई थी उसकी शुरुआत कैसे हुई?
मैं आरती बहन आपका धन्यवाद करती हूँ कि आपने ये सब ऑर्गेनाइज़ किया और हमसे इस विषय पे बात की जिस विषय को लेके हम काफ़ी दिन से चल रहे हैं। आ, Aryasamaj के माध्यम से एक यात्रा निकाली गई स्वामी इंद्रवेश जी के नेतृत्व में, जो अमृतसर
टंकारस।
टंकारा से अमृतसर तक वो आई और उसमें एक यही संदेश दिया था कि आने वाला जो समय है, अगर आज हम नहीं संभले तो बेटियों की संख्या जिस प्रकार से पिछले दस साल में रेशो जो गिरा है, अगर इसी प्रकार गिरता रहा तो स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी। उसमें हम शामिल थे और वहाँ ये बात जब हमने सुनी, क्योंकि हमने अपना लक्ष्य जो है जीवन का वो समाज को समर्पित करने के लिए बना रखा था, Aryasamaj को समर्पित हमने जीवन कर दिया था। तो यही था कि हमें किस मुद्दे के ऊपर काम करना चाहिए। तो मन में ये विचार आया कि परमात्मा ने हमें जो ये महिला का शरीर दिया है, शायद इसके अस्तित्व की लड़ाई के लिए हमें लगाना चाहिए। तो उसमें हमने यही विचार किया कि आज यही सबसे बड़ा मुद्दा है, जब वो रहेगी ही नहीं तो फिर क्या होगा। तो क्यों ना हम उस जो पेट में पल रही बच्ची है उसके लिए आवाज़ उठाएं कि उसको बचाया जाए।
बिल्कुल। अच्छा पूनम जी, आप Aryasamaj से जुड़ी रही हैं, तो ऐसे में कई दिक्कतें भी आई होंगी आपको?
समस्याएं तो व्यक्ति के जीवन में आती रहती हैं और जब कोई लीक से हटके कोई काम करता है उसमें तो समस्याएं आएंगी, परंतु अगर हमारा लक्ष्य निश्चित है और उसमें निस्वार्थता है, लोगों की भलाई है, लोगों का कल्याण छिपा है, तो परमात्मा हमें शक्ति देता है। सकारात्मक ऊर्जा के साथ जब हम आगे बढ़ते हैं तो किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हमारे सामने नहीं आती।
परिवार की तरफ से कभी कुछ ऐसा रहा हो?
नहीं, परिवार की तरफ से कभी भी हमारे को डिमोरलाइज नहीं किया गया। हमेशा परिवार ने हमारा सहयोग दिया है और इसके विपरीत बल्कि उनको बड़ा अच्छा लगता था, बड़ी खुशी होती थी कि हमारी जो बेटियां हैं वो हमारी और बहनों के बचाव के लिए लगी हुई हैं। तो वो हम बहुत संतुष्ट थे इस काम के लिए और उससे सबका सहयोग भी इसमें रहा। और हमारा ये सौभाग्य भी रहा कि Aryasamaj के माध्यम से जैसे हमने ये मुहिम चलाई तो और लोगों का, Aryasamaj के लोगों का भी इसमें बहुत बड़ा सहयोग रहा है, उन, उनका मार्गदर्शन भी इसमें बराबर बना रहा है। आरती जी, एक बात ये भी सामने आई कि विरोध पुरुषों ने नहीं किया कभी भी इस अभियान को लेकर के, कभी भी पुरुषों ने इसका विरोध नहीं किया, महिलाओं ने, उल्टा महिलाओं ने ही इसका विरोध किया
हम्म। हम्म।
एक
कि जब तक लड़का नहीं होगा वंश कैसे चलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं वो इस बात को लेके इनसिक्योर रहती हैं कि अगर लड़कियां लड़कियां होंगी तो वारिस कौन होगा, कौन संभालेगा, कौन हमारी सेवा करेगा।
बिल्कुल।
और फिर अगर हम गांव की सोच को लें, गांव की जो मानसिकता है वो इस प्रकार की मानसिकता है कि जब तक लड़का नहीं है घर में तब तक जो है हम अपने आप को अधूरा मानते हैं। कहीं ना कहीं हमारी जो धार्मिक आस्था के नाम पर लोगों के मन में जो एक भ्रम है कि लड़का होगा तो वही पिंडदान करेगा और जब तक लड़का नहीं होगा हमें कभी भी स्वर्ग की प्राप्ति भी नहीं हो सकती।
हम्म।
तो ये इस प्रकार की जो संकीर्ण मानसिकताएं हैं, परंपराओं के नाम पर जो इस प्रकार की चीज़ें हम ढो रहे हैं, कहीं ना कहीं वो भी आड़े आ रही थी। दूसरी बात इसमें सबसे बड़ी क्या थी कि लड़कियां जो एक उनका जो जीवन है वो जी रही हैं, कहीं ना कहीं ये लगता है कि उनको सहारा चाहिए, बिना सहारे के वो रह नहीं सकती।
हम्म।
और सहारा किसका चाहिए? अब समाज में निकलते हैं तो कहते हैं कि लड़की बाहर निकलेंगी समाज खराब है, समाज खराब है।
हम्म।
तो समाज में हमें किससे भय है, किससे डर है? तो लड़कियों को लड़कियों से तो डर है नहीं, महिलाओं से तो डर है नहीं, कहाँ पुरुषों से ही हमें डर लगता है।
बिल्कुल। हम्म।
और उल्टा ही क्या है कि पुरुष ही हमारी रक्षा करते हैं, चाहे हम पिता के रूप में लें चाहे भाई के रूप में लें।
भाई के रूप में ले।
तो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के भी मन में ये सोच घर कर जाती है कि जब तक लड़का नहीं होगा हमारी सुरक्षा नहीं हो सकती। तो कई चीज़ें इसमें मैटर करती हैं कि वो लड़, लड़कों को जो है ज़्यादा महत्व देते हैं।
लेकिन इसमें काफ़ी हद तक जो है हम उनको समझाने में कामयाब भी एक तरह से
हम्म
हम्म।
मानते रहे कि वंश जो है वो न तो लड़के से चलता ना लड़की से चलता, वंश
नल।
हम्म
अच्छे कर्म करने से चलता है। ये हर जगह हम यही बात कहते हैं कि जिन्होंने अच्छे कर्म कर दिए हैं लोग उन्हीं को आज याद कर रहे हैं।
हम्म।
वंश चलने का मतलब याद करना ही होता है। तो इस तरह हमने एक एक जो जो उनकी समस्याएं उन्होंने रखी कि ये हो सकता है अगर लड़की नहीं हुई तो ये हो सकता है, सुरक्षा नहीं है, ये हुआ है, तो उनको समझाया कि अगर लड़-, लड़की लड़कियों को मारते रहे और लड़के लड़के ज़्यादा होते रहे तो फिर कोई भी सुरक्षित नहीं रहेगा।
और एक हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
लड़की लड़की क्या हो तो अस्सी साल की माता भी सुरक्षित नहीं है।
हम्म।
हम्म।
तो वो सारा का सारा हमने उनको जवाब दे के और उस तरह समझाया। और जैसे आप चुनौती की बात कर रहे थे, या तो स्टार्टिंग में तो लोग हमारे को इसी बात से निराश करते थे कि तुम वैसे भी जीवन लगा रही हो, क्या मुद्दा ले लिया तुमने, तो मुद्दा ही नहीं है, ये तो पर्सनल सा मैटर है, कोई करवाए या ना करवाए तुम्हें क्या मतलब है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन हम फिर भी उनको यही कहते थे कि हम आगे दूरदर्शी सोच को लेके चल रहे हैं कि अगर ऐसा होता रहा तो बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी।
और सिर्फ वंश ही नहीं, काफ़ी बार ये भी होता है कि
हम्म।
हम्म।
लड़कियां कुछ नहीं कर सकती हैं, पर वो एक कहावत है ना कि सोना तो सोना होता है, चाहे लड़की
बिल्कुल, लड़की
हम्म।
लेके आए
हो चाहे चाहे
चाहे लड़का,
चाहे लड़का लेकर आए,
लड़का लेके आए, बिल्कुल।
बिल्कुल सही बात है।
तो वो चीज़ें।
हम्म।
अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगी कि
हम्म।
हम्म।
इस मुहिम में जुड़ने से पहले, Aryasamaj में आने से पहले आपकी लाइफ कैसी थी?
इसमें हम जैसे महारानी किशोरी कॉलेज में दोनों पढ़ते थे, तो मेरी जो परिवार की जो एक बैकग्राउंड रही है वो Aryasamaj की रही है।
हम्म। हम्म।
और परिवार में हम देखते थे कि Aryasamaj की जो विचारधारा है उससे बहुत प्रभावित रहे। कोई मूर्ति पूजा नहीं होती थी और महिलाओं को लेकर के सोच बहुत अच्छी थी।
हम्म।
कहीं लड़का लड़की में कोई फ़र्क नहीं किया जाता था, उल्टा लड़कियों को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती थी, क्योंकि उनके सामने उनका जो आदर्श था वो स्वामी दयानंद था। और उन्होंने बल्कि ये कहा कि लड़कों की शिक्षा इतनी आवश्यक नहीं है जितनी लड़की की।
लड़कियों की है, बिल्कुल।
हाँ, अगर लड़की शिक्षित होगी तो वो जो है अपने पूरे परिवार को संस्कारित कर सकती है, अपने बच्चों को भी संस्कारित कर सकती है।
हम्म।
कॉलेज में आए तो वो, वो और भी ज़्यादा वो विचार जो है वो संस्कार और ज़्यादा हावी हो गया था।
हम्म।
और उसके साथ साथ थोड़ा सा मेडिटेशन और इस तरह के कामों में भी बहुत रुचि थी। तो उसी प्रसंग में जो है ये मेरे को प्रवेश मिली। उसने पूछा सारा कि तुम क्या करते हो, कैसे करते हो, तो मैंने बताया कि Aryasamaj से संबंध हम रखते हैं। फिर हमारी दोस्ती हुई तो एक विचार मन में यही रहता था शुरू से ही कि पढ़ने के बाद जब लड़की इक्कीस बाईस साल की हो जाती है तो बड़ा एक टर्निंग पॉइंट आता है लाइफ में, और ये होता है कि अब मेरे को किस डायरेक्शन में जाना है, या तो ये है कि भी अपने कैरियर को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दें, या फिर क्या है कि अपना गृहस्थी संभालें।
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
यही है दो लड़कियों के सामने तो दो बातें। परंतु मन में एक टीस थी, एक कसक थी कि ऐसा जीवन नहीं जीना जैसे और आम लड़कियां जीती हैं, कुछ ऐसा करके जाना है जिससे कि हम जो है कुछ अपना रोल मॉडल बना सकें, कुछ मॉडल जो है वो पेश कर सकें, एक
हम्म। बना सके, एक अलग पहचान बन सके।
बिल्कुल।
अलग से पहचान बने और ऐसा काम करें जो समाज के निर्माण का हो, यानी कि समाज को तोड़ने का काम नहीं।
हम्म।
वो जो है एक चरित्र को अच्छा बनाने के लिए, चरित्र का निर्माण करने के लिए। और यही था सबसे ज़्यादा, क्योंकि एक अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट जगी, स्वाभिमान जो है जगा।
कि जब एक तरफ तो लड़कियों को शिक्षा दीक्षा की बात करते हैं लड़कियों की, और आज कहाँ से कहाँ लड़कियाँ पहुँच गई हैं, उन्होंने हर चुनौती को स्वीकार किया है। कोई भी फील्ड ऐसा नहीं है कि जहाँ लड़कियों ने अपनी चुनौती को स्वीकार नहीं किया, जहाँ पर लड़कियों ने अपने आप को जो है वहाँ पहुँचा करके अपने आप को सफल ना किया हो, हर मुकाम पे वो पहुँची हैं। परंतु फिर भी उसके साथ साथ ये सोच कि लड़कियों को पहले तो ये टेक्नोलॉजी नहीं थी तो उस उनको जो है जन्म देने के बाद उनको मारा जाता था, परंतु केवल तीन महीने की ज़िंदगी कि तीन महीने का जो एक शरीर के अंग बनते हैं, केवल तब तक वो माँ के पेट में रहे और उसके बाद जो है उसको टुकड़े कर कर के उनको नाली में बहा दें, तो इससे बड़ा और नुकसान क्या हो सकता है?
हम्म। हम्म।
क्योंकि मानव का मरना इतना दुखदाई नहीं होता जितना कि मानवता की हत्या।
बिल्कुल।
और एक एक भावी माँ को मारना यानी कि पूरी मानवता को ही ख़त्म करना। तो इस बात को लेकर के हम जब चले तो फिर दोनों ने ये संकल्प बनाया, तो फिर आज अब तब से लेकर के अब तक हमने कभी भी पीछे मुड़ कर के नहीं देखा।
और उसके साथ साथ फिर जैसे आपने कहा कि अब क्या, तो हमने जैसे ही लड़कियों के इस प्रकार के उनके आवाज़ उठाई, माँ के पेट में जो बच्चियाँ हैं उनकी आवाज़ उठाई, तो उसके साथ साथ ये भी मन में एक संकल्प जगया कि जो बहनें पैदा हो चुकी हैं उनकी दिशा क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो उसके लिए हमने फिर जो है शिविर जो है वो लगाने शुरू किए, चरित्र निर्माण शिविर, ताकि वो उसमें अपने आप को, उसमें उनको सेल्फ डिफेंस के भी, उनको बौद्धिक भी, उनको हर तरह से, उनको आध्यात्मिक भी, हर तरह की शिक्षा दे के हम उनको ये बनाएं, उनका विकास किस प्रकार से,
हम्म। हम्म।
सर्वांगीण विकास, सर्वांगीण विकास,
सर्वांगीण विकास एक तरह से
हम्म।
हाँ।
कि वो उनका विकास होगा, वो जागरूक होंगी, वो आगे बढ़ेंगी, तो और माँ बाप के मन में भी ये पैदा होगा कि ये हमें तो बेटियों को पैदा करना ही चाहिए अगर बेटियां ऐसी हैं तो। तो ये थोड़ा सा विचार लेके जो है हम ये आगे इस तरह का भी काम कर रहे हैं। हमने स्टार्टिंग से ही जो है एक लाइन बनी थी हमारी थोड़ी सी आध्यात्मिक, लेकिन उसमें भी हमने ये समझा कि आध्यात्मिक लाइन है तो क्यों ना अगर हमें अध्यात्म के माध्यम से एनर्जी ज़्यादा मिल रही है तो हमें ज़्यादा ही काम करना चाहिए।
हम्म। <laughs> बिल्कुल।
ऐसे नहीं कि भी ठीक है हम एक जगह बैठ के लोग आके पूछते रहे और चले गए।
हम्म।
हम तो गीता को सर्वोपरि मानते हैं, गीता कर्म योग के ऊपर जो है जोर देती है, तो हम भी कर्म के ऊपर ही ज़्यादा जोर देते हैं कि ये, ये ठीक है कि भी हमें आध्यात्मिक होना चाहिए, लेकिन ये नहीं है कि बस बैठ के ऐसे ही बैठ जाओ, बस कर्म ना करो, कर्म के ऊपर ज़्यादा जोर है।
हम्म। अच्छा जी, प्रवेश जी, इतनी रंगीन दुनिया है हमारी, है ना, और आप सिर्फ दोनों एक कपड़े में, मतलब सिर्फ सफ़ेद कपड़ा पहनते हैं, तो कभी लगा नहीं कि हम भी कुछ रंगीन पहने, कुछ अलग पहने, ताकि दुनिया को दिख सके कि हम, हाँ, हम सिर्फ एक ही कलर में नहीं बंधे हुए हैं, ऐसा कुछ कभी सोचा हो?
हम्म। देखो कलर ये जो है ना, ये थोड़ी सी मैं कहूँगी कि चंचल मानसिकता का जो है एक परिचय है कि हम मन में ऐसे सोचते रहें कि हम ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा करें।
हमने अपने आप को थोड़ा सा थोड़ा सा स्थिर बुद्धि का बना रखा है कि ये चीज़ें मायने नहीं रखती आदमी के लिए, उसके कर्म मायने रखते हैं।
हम्म।
जैसे मैंने पहले भी कहा कि कर्मों के ऊपर ज़्यादा जोर है, बाहरी चीज़ों के ऊपर जोर नहीं है, और ये चीज़ें हमें प्रभावित करती ही नहीं,
और फिर इसके साथ
बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करती।
आपने उसको उस चीज़ में ढल लिया है अपना।
और इसके साथ साथ
और आप ये देखो, जब आप ये अगर कोई छोटा सा किसी को थोड़ा सा रस किसी में मिल जाए और किसी को भंडार मिल जाए तो छोटे से रस का उसके लिए कोई महत्व नहीं होता, क्योंकि हमें तो भंडार मिला हुआ है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
<laughs> तो इसलिए इसकी आई
और फिर दूसरा ये भी होता है कि जैसे आपने ये बात कही है कि दुनिया रंगीन है, तो दुनिया रंगीन है तो वो किसके लिए है, ये सोचने की बात है।
हम्म।
उन उसमें से हम क्या निकालना चाहते हैं, इंजॉय करना चाहते हैं। अब जितनी भी चीज़ें हैं, दुनियावी चीज़ें हैं, अगर इनमें हम इंजॉय कर रहे हैं तो हम थकते क्यों हैं? अगर इतना ही इंजॉयमेंट अगर इस दुनिया में हो तो फिर रात नहीं बनती, सोने की ज़रूरत नहीं होती। आदमी सारा दिन इनमें खूब घूमता रहता है, इंजॉय करता रहता है, मस्ती करता रहता है, लेकिन फिर भी थक करके निढाल हो जाता है। तो उस वो रिचार्ज कहाँ होता है? उसको उसके लिए नींद है। अगर आदमी को दो रात नींद ना आए तो वो पागल हो जाता है।
हम्म।
तो वो जो बाहर वो रस ले रहा था वो रस सारे ख़त्म हो जाते हैं उसके। तो कहीं ना कहीं जो असली जो पीस है, असली जो इंजॉय है, वो जो आनंद है, वो तो अंदर है, ये समझना चाहिए। तो सारा का सारा क्या है, ये परमात्मा ने टूल्स दे रखे हैं, तो ये सारे के सारे टूल्स जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, इनका यूज़ करें। और जितना ज़्यादा हम बाहर रहेंगे, जितना ज़्यादा प्रभावित होंगे, उतने ही ज़्यादा फिर हमारी जो अंदर की एक स्ट्रेंथ है, अंदर की जो एक पावर है, वो टूट जाएगी।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसको लेकर के कि अंदर हम कैसे अपने आप को रिचार्ज करें, वो सबसे ज़्यादा मायने रखती है, ना कि बाहर के ये विषय।
इनका महत्व ही नहीं है कुछ।
हाँ।
परिवार की तरफ से कहा हो आपको कि आपको शादी करनी है या खुद को लगा हुआ हो कभी?
देखो, परिवार में तो एक बार तो उनका फ़र्ज़ होता ही है, लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि हमारी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं है, तो शायद उनका भी अंदर से संतुष्ट हो गए कि ये जो कह रही हैं वो करके ही दिखाएंगे, क्योंकि अंतर कुछ था नहीं।
हम्म।
ये नहीं कि हम कह कुछ रहे हैं और कर कुछ रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने हमारी दिनचर्या भी देखी है, सब देखा है, तो उनको भी कोई ज़्यादा ऐसी बेचैनी नहीं हुई कि नहीं करना ही है, करना ही है। कहने से वो मान भी गए और हमारे को भी ऐसा लगा कि ये ज़्यादा अच्छा है उससे।
आपको भी? <laughs>
हाँ बिल्कुल ऐसा ही दोनों का।
परिवार की तरफ से कभी नहीं हुआ?
परिवार की तरफ से मैंने बताया था ना कि परिवार की तो नींव बहुत मजबूत रही है, तो कभी भी ऐसा फील हुआ नहीं और न कभी भी हमारे मन में ये विचार आया।
हम्म।
हाँ जी।
अच्छा, आप विदेशों में भी गए हैं, कहाँ कहाँ तक आपने अपनी पहचान बनाई है?
हाँ, यूरोप में हम लगभग छः सात देशों में गए और दो बार जा चुके।
हम्म।
और उसके बाद अमेरिका में भी दो बार जा चुके हैं। वहाँ भी आ, कुछ जो भारत से गए हुए परिवार हैं उन्होंने अपनी कम्युनिटी बना रखी है, तो उनमें ही ज़्यादातर लेक्चर होते हैं।
हम्म।
और सैटरडे संडे का ही टाइम लगता है, तो चलो जाते हैं तो दो तीन महीने तो लगाने पड़ते हैं क्योंकि समय थोड़ा मिलता है उनके साथ। तो हम अपनी ही संस्कृति का, भारतीय संस्कृति का ही प्रचार करते हैं वहाँ जाके,
और हमारी पहचान बेटी बचाओ से ही है।
और हमारी पहचान बेटी बचाओ से ही है।
हमारे साथ बेटी बचाओ ऐसे जुड़ा हुआ जैसे किसी का सरनेम होता है ना, पूनम प्रवेश आर्या बेटी
हम्म। हम्म।
बेटी
बचाओ अभियान, बेटी बचाओ,
बेटी बचाओ।
<laughs> तो सरनेम की तरह लगा हुआ है, तो ये तब जब हम पहुँचते हैं जहाँ अपने आप ही बेटी बचाओ का प्रचार तो वैसे हो ही जाता है।
सरनेम की तरह लगाते सब। हम्म हम्म ये होता है।
अच्छा, आ- आपको सरकार की तरफ से बेटी बचाओ का एक रथ भी मिला हुआ था, उसके
हाँ,
हम्म हम्म
बारे में बताइए थोड़ा।
आ, रथ हमें 2006 के दिसंबर में मिला था और 2005 में ये यात्रा जिसकी हम चर्चा हमने पहले की वो यात्रा थी।
हम्म। हम्म।
तो हम ये मानते हैं कि गाड़ी जब वो मिली, इनोवा गाड़ी थी, उसी के ऊपर बेटी बचाओ रथ लिख रखा था।
हम्म।
तो जैसे पैदल चलते हैं तो थोड़ी सी रफ्तार कम होती है और गाड़ी में चलते हैं तो रफ्तार ज़्यादा होती है।
तेज लगती है।
और थोड़ा सा इसमें ये भी हमें सहयोग मिला कि एक एक दिन में कई कई कार्यक्रम भी कई कई जगह हम जा सकते थे।
हम्म।
तो गाड़ी मिली तो उसकी रफ्तार के साथ हमारी भी रफ्तार जो है ज़्यादा हो गई काम करने की। तो उसको थोड़े से दिन के लिए तो क्यों नहीं मिली, तब तो हमने कुछ दिन के लिए उसको ड्राइवर रखा, लेकिन हमने ये सोचा कि ये तो खुद करने से ही बात बनेगी, तो उसके बाद स्वयं ही गाड़ी को चला के जो है <laughs> प्रचार में लगे रहे इसमें कि बेटियों को किस प्रकार से मानसिकता बदल जाए लोगों की।
अच्छा, आप लोग जाते हैं, शिविर लगाते हैं, तो क्या लगता है कि जो समाज की सोच है वो बदल पा रही है?
लगता है
सोच में फ़र्क पड़ा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि हम्म
सोच में फ़र्क पड़ा है। जो पहले दस साल में थी, अब अब दस साल जो आगे आए हैं इनमें मतलब काफ़ी एक अंतर आया है कि जैसे ना पहले लड़कियां होती थी तो लोग बस इतना ही कह दिया करते कि भाई हाँ ठीक है बच्चा हो गया, लड़की होगी।
हम्म।
लेकिन आज हम देख रहे हैं समाज में परिवर्तन की लड़कियां होती हैं तब मिठाई बांट रहे हैं लोग, तो ये परिवर्तन ही है।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ,
और लड़कियां ज़्यादा एजुकेशन भी लेने लगी हैं। और आप ये देखो ना, मतलब आज कंपटीशन में जब देखते हैं तो लड़कियां जो है हर
बिल- बढ़ गए
स्पोर्ट्स में
उसमें
फील्ड में आ गए।
क्या, एकेडमी क्या, सब हर जगह।
हर फील्ड में वो अव्वल हैं, हर क्लास में वो अव्वल रहती हैं।
हम्म। हम्म।
तो लड़कियां जो है अपने रिस्पेक्ट खुद करवा रही हैं, अपनी वैल्यू खुद बढ़ा रही हैं, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो ये मानते हैं। अब कितने सारे मेडल्स हैं कि ओलंपिक में भी लड़कियां लेके आती हैं।
हम्म।
तो अब गांव-गांव में इतने सारे अखाड़े जो बने हुए हैं, एकेडमी जो बनी हुई हैं, तो बिल्कुल एक आर्थिक स्थिति जिनकी ठीक नहीं है, परिवार, गरीब परिवार के जो लोग हैं वो भी अपनी बेटियों को जो है इस तरह से तैयार कर रहे हैं कि मेरी बेटी जो है वो आगे बढ़े। तो बहुत ज़्यादा सोच में फ़र्क हुआ है। अब वो बात नहीं रही है कि भी लड़कियों को जो है घर तक ही सीमित रखें, पढ़ाएं नहीं, लिखाएं नहीं, आगे नहीं बढ़ाएं उसको, बहुत ज़्यादा चेंज हो गया।
बीस साल तक ना बहुत ज़्यादा एक अंतर हुआ करता कि लड़के और लड़की के खाने पीने में भी अंतर हुआ करता।
हम्म।
हम्म।
और आप देखेंगे कि अब जो थोड़े से बढ़िया परिवार हैं, अच्छे परिवार हैं, बिल्कुल बराबर लड़कियों को वही शिक्षा लड़कों को दे रहे हैं, वही शिक्षा लड़कियों को दे रहे हैं, कोई अंतर नहीं लग रहा। तो ये सोच में धीरे धीरे, क्योंकि एकदम तो हम परिवर्तन की आशा भी नहीं करते, धीरे धीरे होता है किसी भी बात में परिवर्तन, तो वो परिवर्तन धीरे धीरे हो रहा है और हमें लगता है कि हम पॉजिटिव हैं, अच्छा ही होगा, सब बढ़िया ही होगा।
बिल्कुल। हम्म।